नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों। Bigg Boss सीजन 17 के घर के अंदर नॉमिनेशन टास्क जो है वो खत्म हो चुका है। नॉमिनेशन टास्क के खत्म होने के बाद Bigg Boss सीजन 17 के घर के अंदर बिग बॉस के मेकर्स ने किया सबसे बड़ा ऐलान सभी कंटेस्टेंट्स को चौक में बुलाकर। एक ऐसा ऐलान किया जिसकी वजह से ऐश्वर्या शर्मा फूट फूट कर रोई। एक ऐसा ऐलान किया जिसकी वजह से यहां पर नील भट्ट के इविक्शन का खतरा जो है सबसे ज्यादा जो है वो मंडराने लगा। आइए आपको बताते हैं आज के खास रिपोर्ट में यही बात। लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel quick TV news को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो सबसे पहले क्विक Tv News को आप सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन के घंटे को आपने नहीं दबाया है दोस्तों, तो बेल आइकन के घंटे को आप ज़रूर दबा लें। आपको बताना चाहते हैं Bigg Boss सीजन 17 के घर के अंदर नॉमिनेशन टास्क जो है वो खत्म हो चुका है और नॉमिनेशन टास्क के खत्म होने के बाद Bigg Boss सीजन 17 के घर से बेघर होने के लिए जो चार कंटेस्टेंट नॉमिनेटेड हैं, नॉमिनेटेड हैं यानी कि नॉमिनेशंस में आए हैं, उनके नाम है अनुराग डोभाल, ऐश्वर्या शर्मा, अंकिता लोखंडे और नील भट्ट, जो कि पूरे सीजन के लिए नॉमिनेटेड हैं, वो भी नॉमिनेटेड हैं। अब Bigg Boss सीजन 17 के मेकर्स ने सभी कंटेस्टेंट्स को जो है चौक में एकत्रित होने के लिए कहा। सभी कंटेस्टेंट जो है काफ़ी डर गए, काफ़ी सहम गए कि आधी रात को इन सब, मतलब आधी रात को बिग बॉस ने क्यों बुलाया, ऐसा सोच रहे थे। तो आपको बताना चाहते हैं बिग बॉस के मेकर्स ने एक बहुत बड़ा ऐलान किया। अब ऐलान किस बात का? शॉकिंग मिडवीक इविक्शन का। शॉकिंग मिडवीक इविक्शन जो है इस हफ्ते होने वाला है और इस बात को लेकर जो है ऐलान किया बिग बॉस के मेकर्स ने। बिग बॉस के मेकर्स ने कहा कि इस हफ्ते शॉकिंग मिडवीक इविक्शन होगा। और मतलब ये बातें जब निकल कर सामने आई, इविक्शन की बातें जब निकल कर सामने आई, शॉकिंग मिडवीक इविक्शन की बातें सामने आई, तो सभी घर वाले पूरी तरह से चौंक गए। सभी घर वालों के होश जो है पूरी तरह से उड़ गए, खास करके ऐश्वर्या शर्मा के, क्योंकि ऐश्वर्या शर्मा जानती है कि उनकी फैन फॉलोइंग कितनी है। और Bigg Boss सीजन 17 के घर के अंदर नील भट्ट वैसे भी कुछ कर नहीं रहे खास, और जिस तरह से वो फेक पर्सनालिटी दिखा रहे हैं वो बाहर, घर के बाहर जो है लोग पसंद नहीं करेंगे। अब अंकिता की बारी आई तो अंकिता को Bigg Boss सीजन 17 के होस्ट सलमान खान ने खुद तारीफ कर डाली है, उन्हें तो निकाल नहीं सकते। अनुराग डोभाल जो है काफ़ी अच्छा कर रहे हैं Bigg Boss सीजन 17 के घर के अंदर, तो उनको भी निकाल नहीं सकते। ऐश्वर्या खुद वो निकाल नहीं सकती क्योंकि वो बहुत ही अच्छा कर रही है। अब नील भट्ट जो है एक ऐसे कंटेस्टेंट है जो कि जिनके निकलने के सबसे ज़्यादा चांसेस हैं और जो कि जिन पर इविक्शन की गाज जो है वो गिर सकती है और वो इमेजिन कर रही थी अपने पति के बिना गेम और वो सोच सोच कर काफ़ी ज़्यादा फूट फूट कर रो रही थी, अपने पति को गले लगा रही थी। ना सिर्फ अपने पति को गले लगा रही थी बल्कि वो ये भी कह रही थी कि अब क्या होगा, आगे क्या होगा। अगर वो अपने पति से भी कह रही थी कि अगर आप आ, घर के बाहर चले गए बाबू तो मेरा क्या होगा, ये बात जो है वो कह रही थी। तो इस पर क्या है आपका कहना, प्लीज़ हमें अपने कमेंट के थ्रू ज़रूर ये बात बताएं दोस्तों। आज के खास रिपोर्ट में तो बस इतना ही, तब तक के लिए बने रहें हमारे YouTube channel quick TV news को। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो चैनल को आप सब्सक्राइब करना ना भूलिए दोस्तों बिल्कुल भी। आज के खास रिपोर्ट में बस इतना ही दोस्तों।